अगर पेपर लीग को लेकर राहुल गांधी का बयान सामने आर सदन में उन्होंने पहले नीट पर चर्चा हो इसकी मांग की और नीट पर बहस होनी चाहिए राहुल गांधी ने फुर्जोर तरीके से इस बात को रखा और कहा कि छात्र देश का भविश्य हैं और देश के अब इसको लेकर राहुल गांधी अब इस पर चर्चा की मांग को लेकर उस दोर तरीके से इस बुशेख उठा रहे हैं अपोजिशन के जो फ्लॉर लीडर्स हैं सब की मीटिंग हुई और युनैनमस था कि आज हमें नीट का जो इशू है उस पर डिसकाशन चाहिए हिंदुस्तान के स्टूडन से मैं कहना चाहता हूँ ये आपका इशू है और हम सब को लगता है इंडिया गटवंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविशे हो तो हमें लगा कि यहाँ पे पार्लमेंट हाउस में नीट पे डिसकाशन हो और उसके बाद प्रेजिडेंट्स अड्रेस हो पाए और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्रधान मंत्री जी को कि ये यवाओं की इशू है और अच्छी तरह प्यार से डिसकाशन होना चाहिए रिस्पेक्फुली डिसकाशन होना चाहिए हम रिस्पेक्फुली करेंगे आप भी डिसकाशन में जॉइन कीजे आप भी भाग लीजे और रिस्पेक्फुली क्योंकि ये युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युवाओं को मैसेज मिले घबराय हुए हैं उनको ये नही कि आपके उठाएगे बुद्विपर सरकार जवाब देगी मानिये आइटम नमबर फोर सीजे अर्जुन राम लेकवाजी धन्यवाद अध्यक जी मैं लोगसभा की संशोबित कारे सुची के करम सिंका चार पर अंकित दश्पावेश जो मेरे नाम के आगे उलेखित है आपकी आपके आपके साथन के पत्रल कर रखता हूं धन्यवाद इतन नमबर फाइट श्री महाशचीव Sir, I beg to lay on the table a copy of new direction 116A Hindi and English version issued by the speaker under the rules of procedure and conduct of business in लोगसभा माने सदशगन आप सब वरी सदश हैं राश्टपती अभीभाशन के बीच में कभी इस्तगन प्रस्ताओं को नि लिया जाता सदन की कारवाई आज बारा बज़े तक के लिए स्तगित की जाती है चर्चा की मांग और हंगामा लगातार जारी है आपको बता दें कि अभी बारा बज़े तक के लिए स्तगित कर दिया गया है राष्ट्रपति के अभिवाशन पर चर्चा यहां चल रही थी और इस पूरे विशे को लेकर जानकारी आप तक पहुँचा रहे हैं कई विश्यों को लेकर श्चानती बनाया रखने की अपील वहाँ पर विपक्ष के सांसबों से सदस्यों से उन्होंने की लेकिना हंगामा बढ़ता देख सदनी गारे बाई को बारा बज़े तक के लिए स्थगित करना पड़ा और बरते आगे भुपाल से अगली खबर जहां पेपर लीक मामले पर सक्त कानून मध्यप्रदेश सरकार लाने जा रही है दर असल पेपर लीक मामलों को लेकर इसे रोकना एक बड़ी चुनौती बना हुआ है ऐसे में इस पर अब सक्त कानून लाया जाएगा और इस कानून के प्रावधानों के दिबात करें तो एक करोड़ रुपए का जुर्माना और दोशी पर एक करोड़ रुपए जुर्माने के साथ साथ उसे दस साल तक की जेल का भी प्रावधान इसमें किया जा रहा है दर असल सभी तरह की गड़बडियों गहर जमानती दाइरे में आएंगी गड़बडियों को लेकर और साथ ये आरोपी की प्रापरिटी को अटैच कर जब्त किया जाएगा परिक्षन के लिए विधी विभाग को ड्राफ्ट भेज दिया गया है